Hello guys, very very good evening आप सभी को। मैं प्रियल आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने इस चैनल पे priyal maam reasoning के अंदर। अगर आप लोग नए हैं, पहली बार जुड़े हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को, लाइक कीजिए और शेयर का बटन दबा दीजिए। तो आज मैं आपके सामने बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेके आई जिसको सुन के शायद अभी तक आपने सुन भी चुके होंगे और नहीं सुन सुन लीजिए। IBPS PO ने नोटिफिकेशन अपना आउट कर दिया, अपनी वैकेंसीज को रिलीज कर दिया है कि एग्जाम टाइम पे होने वाला है। तो आईबीपीएस ने इस बार फिर से प्रूफ कर दिया कि हम तो ऐसे ही हैं और ऐसे ही रहेंगे। वैकेंसीज का आपने देख ही लिया होगा, काफी ज्यादा वैकेंसीज भी आई हैं और एग्जाम भी ऑन डेट होने वाला है। वही हर बार की डेट जो होती थी, अक्टूबर में आपका एग्जाम होगा, तीन, दस और ग्यारह अक्टूबर को ये एग्जाम डेट है आपकी प्री की। अक्टूबर में आपका एग्जाम हो जाएगा इस वाले का। और आपकी एप्लीकेशन फॉर्म को स्टार्ट होने की डेट है पाँच आठ से लेकर छब्बीस आठ तक। लेकिन छब्बीस आठ तक का आप इंतजार मत कीजिएगा, उससे पहले पंद्रह बीस तारीख तक ही फॉर्म को भर लीजिएगा कि लास्ट टाइम पे वेट करना सही बात नहीं है, ठीक है। तो आप थोड़ा सी नजर डालते हैं, जो सबसे ज्यादा सबसे जिस पे आपकी सबसे पहले नजर जाती है वो है आपका वैकेंसीज कितनी आई है। तो एक बार वैकेंसीज पे नजर डालते हैं। वैकेंसीज कुछ इस टाइप से हैं। वैकेंसीज अगर आप देखेंगे तो कुछ इस टाइप से वैकेंसीज है। जब आप टोटल पे देखते हैं तो थोड़ी सी निराशा आपको महसूस होती है कि यार बस ग्यारह सौ वैकेंसीज, ग्यारह सौ साठ ही वैकेंसीज आई बस। तो निराश होने की जरूरत नहीं है। जब आपने ये वैकेंसीज देखी हैं तो जरा देखिए एक बार कि मैक्सिमम बैंक्स ने अपनी वैकेंसी रिलीज नहीं की है। अगर आप देखेंगे इनको तो आपको पता चलेगा कि मैक्सिमम बैंक्स ने अपनी वैकेंसी नहीं रिलीज की है। जो सोलह, ये इतनी जो ग्यारह सौ वैकेंसीज है, इनके ऊपर लिखा हुआ है टेंटेटिव वैकेंसीज, क्योंकि मैक्सिमम बैंक्स ने जो बैंक्स दे रखे हैं वहां पे ग्यारह बैंक्स, ग्यारह में से छह बैंक्स ने अपनी अभी वैकेंसी रिलीज नहीं की है। और अगर आप पहले भी पेपर देते हुए आ रहे हैं, या फिर जैसे मैं तो खुद भी बैंक में ही हूँ तो मुझे पता ही है कि लास्ट टाइम पे वैकेंसी इंक्रीज होती है, सब कुछ जब हो जाता है, जब फाइनल रिजल्ट आता है आपका अप्रैल में, उस समय आपकी वैकेंसीज को इंक्रीज करके बताया जाता है कि टोटल वैकेंसीज कितनी है। क्योंकि अभी कोविड की वजह से और बहुत से रीजंस की वजह से भी काफी सारी बैंक्स ने अपनी वैकेंसी डिस्क्लोज नहीं करी है, या फिर एग्जैक्टली कितनी वैकेंसी की रिक्वायरमेंट है ये बताई नहीं गई है, ठीक है। तो आपकी टेंटेटिव वैकेंसी है, आप मान के चलिए, इसको देख के, ये फिगर को देख के आप निराश मत होइएगा। आप मान के ये चलिए कि अराउंड, अगर हम मान लें अराउंड अराउंड ये चार हजार के आसपास वैकेंसी रहेंगी, अराउंड मतलब चार हजार से ऊपर ही रहेंगी वैकेंसीज। ये अप्रोक्सीमेट वैकेंसी इतनी रहने वाली, जैसा पैटर्न चला आ रहा है। जब हम लोग लास्ट दो तीन साल का पैटर्न देखेंगे तो आपका ऑब्जर्वेशन यही रहेगा कि वैकेंसी अराउंड लास्ट तक जाते जाते ये वैकेंसी चार हजार के समथिंग कुछ हो जाती है, हर बार की बात है, ठीक है। तो आपका, आपको पता चल गया वैकेंसीज कितनी है। हर बैंक अपनी वैकेंसी कुछ ना कुछ निकालती है, ये बात फिक्स होती है। आपका एग्जाम की डेट पता चल गई आपको, प्री का एग्जाम तीन दस, दस दस और ग्यारह दस को होने वाला है। फॉर्म की डेट आपकी ये कुछ हो गई, ये फॉर्म की डेट है। तो I hope अब आपको थोड़ी सी एक उम्मीद सी दिख रही होगी कि हाँ भाई अब एग्जाम्स भी होंगे और प्रॉपरली एग्जाम्स होंगे। तो I think अब आप लोग सोचने में अपना समय बर्बाद नहीं करेंगे, आज से ही पढ़ाई करने में लग जाएंगे कि भाई अब उल्टी गिनती चालू है। अब ये सोचिए, अब सीधी गिनती चल रही थी अभी तक, लेकिन आज के बाद नोटिफिकेशन आ चुका है, आज के बाद केवल आपकी उल्टी गिनती चालू होना स्टार्ट हो चुकी है। तो पढ़ाई को दुगनी स्पीड से कर दीजिए, दुगनी तेजी से कर दीजिए, कंसंट्रेशन बढ़ाइए, कंसिस्टेंसी लेके आइए अपने उसमें पढ़ाई के अंदर, क्या रेगुलरिटी होनी चाहिए। आज जितना पढ़ा है कल भी हमें उतना ही पढ़ना है, ऐसी आप लोग को हैबिट डेवलप करनी पड़ेगी, क्योंकि कोविड की वजह से बहुत सारे लोग बेरोजगार हो चुके हैं, आपको ही पता है, बहुत सारे लोगों की नौकरी जा चुकी है। तो और ये पहली वैकेंसीज भी हैं बैंक की, तो बहुत भीड़ आएगी इस बार बैंक के अंदर, बहुत भीड़ आने वाली है। जितना एक्सपेक्टेड होता था हर बार, उससे दुगनी भीड़ आप एक्सपेक्ट करिए। तो आपको जो चार हजार वैकेंसी है उसमें अपना एक स्थान, आपको इनसे मतलब नहीं है, इतनी फिगर मत देखो आप लोग, ये फिगर क्या है, आपको देखना ये कि मेरे लिए एक वैकेंसी है या नहीं, बस ये आपको अपने मन से पूछना, आप क्या मेरे लिए यहाँ पे एक वैकेंसी है। जिस दिन आपको इसका जवाब मिल जाएगा उस दिन आप बिल्कुल तैयार है बैंक के एग्जाम देने के लिए, क्योंकि बहुत बहुत ध्यान से रहिएगा, क्योंकि भीड़ दुगनी होने वाली है इस बार, कोविड की वजह से भंपार भीड़ आएगी, ये बात ध्यान रखना। तो आपको सबसे फाइट करना है, जो पढ़ रहे थे उनसे भी, जो पढ़ चुके उनसे भी, जो नौकरी छोड़ चुके हैं उनसे भी, तो फाइट दुगनी, और जो नए आएंगे अब उनसे भी फाइट दुगनी है। तो आप इनसे तैयार रहिएगा, यही मैं बोलूंगी आप लोगों से। और कुछ क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होती है जैसे कि पहले एग्जाम डेट देख लीजिए एक बार आप लोग। एग्जाम की डेट कुछ इस हिसाब से है, एक सेकेंड थोड़ा बड़ा जूम करती हूँ उसको। एग्जाम की डेट वही है, पाँच से शुरू होगा, छब्बीस को खत्म हो जाएगा। पेमेंट छब्बीस का इंतजार कीजिएगा मत, ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है आपका तीन और दस और ग्यारह को। मेंस आपका अट्ठाईस ग्यारह को, देखो मेंस का एग्जाम भी आपका उसी मंथ पे दे रखा है, अट्ठाईस ग्यारह को ही, मतलब नवंबर में, नेक्स्ट मंथ, मतलब एक महीने गैप में दे रखा है आपको, ज्यादा कोई बड़ा गैप नहीं। और रिजल्ट फाइनल जो आएगा वो अप्रैल में आ जाएगा आपके, ठीक है। ये आपका एग्जाम हो गया। अब अगला कुछ क्वालिफिकेशन की जो दिक्कत रहती है, क्वालिफिकेशन एक बार देख लेते हैं। हाँ, डेट देख लीजिए एक बार, डेट आपकी रहेगी एक सेकेंड, डेट आपकी रहने वाली है, डेट आपकी ये रहने वाली है अठारह से लेकर नहीं बीस से लेकर तीस साल तक। डेट जो रहेगी वो आपकी बीस से लेकर तीस साल तक आपकी एज हो सकती है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन का साफ साफ दिया हुआ है आपके सामने, क्वालिफिकेशन का भी साफ साफ है कि आपकी जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, ग्रेजुएशन जो है कंप्लीट होनी चाहिए। कुछ लोग बोलते हैं कि हम लोग लास्ट ईयर में हैं, तो जो लोग लास्ट ईयर में उनके लिए बात दे रखी है कि उनका फाइनल रिजल्ट, मतलब कि चाहे डिग्री ना आए लेकिन फाइनल जो मार्कशीट होती है वो आपके पास होनी चाहिए। वो किस दिन की होनी चाहिए? छब्बीस आठ दो हज़ार बीस से पहले की। कब की? छब्बीस आठ दो हज़ार बीस तक की आपके पास मार्कशीट, मतलब फाइनल मार्कशीट होनी चाहिए, तब तो आप एग्जाम दे सकते हैं अगर आपको उम्मीद है कि आपका इससे पहले हो जाएगा, क्योंकि ये सब चीज़ें जो वेरीफाई होंगी वो डॉक्यूमेंट के टाइम पे होने वाली है, तो अभी टेंशन लेने की बात नहीं है। पर फिर भी मैं आपसे बोलूँगी, अगर आपको उम्मीद है कि आपकी जो एग्जाम जो मार्कशीट है फाइनल रिजल्ट वाली वो छब्बीस आठ दो हज़ार बीस से पहले पहले आ जाएगी, आपके पास होगी, तभी फॉर्म की भरिएगा, वरना जो ग्रेजुएट नहीं है वो फॉर्म मत डालेगा। फीस आपको वैसे भी पता ही है, बढ़ के साढ़े आठ सौ रुपये हो चुकी है, ठीक है। ये बहुत बड़ा मुद्दा भी है, साढ़े आठ सौ फीस हो चुकी है, क्योंकि आरआरबी के टाइम में हमने देखा था कि फीस बढ़ चुकी है, फीस काफी ज्यादा बढ़ा दी है। वो एक्सपेक्टेड भी था कि फीस बढ़ाएंगे ये लोग, फीस का आपका एक्सपेक्टेड भी था कि फीस बढ़ाएंगे, क्योंकि जब एग्जाम करवाएंगे तो सैनिटाइजर भी होंगे आपके साथ, आपके पास मास्क वगैरह बहुत सारी इनको प्रिकॉशंस लेने पड़ रहे हैं, तभी एग्जाम कर पाए करवा पाएंगे। विथ प्रिकॉशंस इनको एग्जाम करवाना है। तो आप ये सोचिए, आप देखो फीस तो भरनी थी आपको, चाहे सात सौ रुपये हो चाहे आठ सौ रुपये हो। अब आप ये सोच लीजिएगा एटलीस्ट एग्जाम हो पा रहा है आपका। अगर एग्जाम होगा तो ये सौ रुपये का जो फर्क है, सौ डेढ़ सौ का, वो पता भी नहीं चलेगा। और एग्जाम नहीं होता तो चाहे आप हजार दो हजार दस हजार लगा देते तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एग्जाम हो रहा है तो इस बात की टेंशन मत लीजिएगा कि साढ़े आठ सौ फीस भरनी पड़ रही है, भर दीजिएगा। दिमाग को रिलैक्स करके पढ़ाई कीजिएगा, क्योंकि दिमाग जितना फ्री रहेगा उतना कंसंट्रेट वे में आप पढ़ पाएंगे। दिमाग पे बोझ बिल्कुल नहीं डालना है आपको, और आज से ही आपको पढ़ाई शुरू कर देनी है। अभी और इंतजार मत कीजिएगा कि क्या पता आगे इन फ्यूचर क्या हो सकता है आपके साथ, ठीक है। तो ये आपकी पूरी डिटेलिंग थी, आपका एग्जाम के बारे में कितना सिलेबस क्या रहेगा, आपके पास पढ़ाई कैसे करनी है, आपको कैसे स्टार्टअप करना है, जो न्यू कमर है वो कैसे स्टार्ट करेगा, जो पुराने हैं वो कैसे करेंगे, इन सब के लिए मैं वीडियोस लेके आऊँगी। कल आपको मिल जाएगी इसकी वीडियोस भी। तो बी प्रिपेयर, आज से ही आप तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। और वैकेंसीज की टेंशन मत लीजिएगा कि वैकेंसी केवल ग्यारह सौ ग्यारह सौ वैकेंसी है। पहली बात तो आपकी ये वैकेंसी होती नहीं है क्योंकि इंडिकेटिव है, बाद में भर्ती है, क्योंकि बहुत सारे देखा होगा बैंक्स में जीरो वैकेंसी रखी है, ऐसा होता भी नहीं है। दूसरी बात क्या है, आपको ग्यारह सौ भी है तो भी आपको तो एक सीट चाहिए ना। जिस दिन आपके मन में ये आ जाएगा कि हमें एक सीट चाहिए, वो यहाँ पे अवेलेबल है, तो आप उस सिलेक्शन ले लेंगे। तो इसमें पॉजिटिवनेस रखिए अपने अंदर, नेगेटिविटी को थोड़ा बाहर कीजिए। एग्जाम भी आ रहे हैं तो पॉजिटिविटी तो होनी ही चाहिए, तभी आपके लिए, आपके लिए भी अच्छा रहेगा और आपको एग्जाम के लिए भी अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये आपका पूरा नोटिफिकेशन था। तो आई थिंक अब आपको सब कुछ समझ में भी आ चुका होगा और आप लोग पढ़ाई भी प्रॉपरली करेंगे। Take care, bye bye.